गन्य की आत्मिकथा पर निबंथ पुराने जमाने में त्रिशंकु नामक धर्मात्मा राजा हुए हैं उनके लोक में मेरी खेती की जाती थी लोक मुझे ही खाया करते थे और मेरा ही रस पिया करते थे वहाँ पर मेरी बहुत इज़त थी स्वयम राजा प्रिशंकु को भी मैं बहुत प्रिय था एक बार धर्ती का एक मनुश्य वहाँ गया और मेरी कुछ किसमे यहां ले आया यहाँ पर उसने मुझे उगाया यहाँ पर भी मैं बहुत अधिक फला फूला मेरी अत्यदिक इज़त की जाने लगी इक्षवाकु वंश से संबंधित होने के कारण लोगों ने मेरा नाम इक्षु रख दिया जो अब बिगरते बिगरते इक हो गया है वैसे मुझे गन्ना भी कहते हैं आजकल मैं भारत, अरप और मिस्र आधि देशों में अधिक पैदा होता हूँ जब मेरी फसल तयार हो जाती है तो मुझे काट लिया जाता है और मेरे हरे हरे बालो वाली कलगी भी काट दी जाती है अब मैं बिल्कूल तुंट सा लगता हूँ अब मुझे कोलू में पेर कर मेरा रस निकाल लिया जाता है और उबाला जाता है धीरे धीरे गाढ़ा होकर मैं खोए के रूप में बदल जाता हूँ फिर मुझे हाथों से थाप लेते हैं इस प्रकार मैं गुड़ बन जाता हूँ पकर तयार करने के लिए उबलते हुई राब को दूद या चूने को मिलाकर पैल दूर कर लेते हैं अब मैं सफेद रंग की राब बन जाता हूँ अब राब को धीमी आग में पका कर शक्कर तयार कर लेते हैं वैसे अभिया काम मशीनों द्वारा बड़ी-बड़ी मीलों में होता है हमारे देश में भी अनेक चीनी की मीले हैं अपने उत्तर प्रदेश में ही काफी चीनी की मिले हैं इस प्रकार में चीनी, मिठाई, गोलिया तता टौफिया आधी रूप में बाजार में आता हूँ एक बात और आदमी के शरीर में बल और गर्मी पैदा करने के लिए कुछ शक्कर का होना आवश्चक है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि तुम सारा दिन शक्कर और मीठी वस्तुएं ही खाते रहो अधिक चीनी खाने से आजमा खराब हो जाता है और जो बच्चे मीठी चीनी खाकर कुल्ला नहीं करते उनके दातों में कीडा लग जाता है और वे खराब हो जाते है इसलिए इन बातों का ध्यान रखना चाहिए